नमस्कार दोस्तों, क्या आप लोगों के पेरेंट्स ने भी Pradhanmantri Vay Vandana yojana में इन्वेस्ट कर रखा है या फिर Pradhanmantri Vay Vandana yojana में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं या फिर आपने खुद ने Pradhanmantri Vay Vandana yojana में इन्वेस्ट कर रखा है? तो आप लोगों के पास ये क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि लास्ट इवनिंग मुझे एक क्वेश्चन आया कि Pradhanmantri Vay Vandana yojana में जो ब्याज दरें गवर्नमेंट की तरफ से डिसाइड होती हैं, क्या अगर फ्यूचर में चेंज होती हैं तो उसमें भी हमारे जो मिल रहा है मंथली पेंशन या फिर हाफ ईयरली या फिर तिमाही पे छमाही पे आप लोग जो ले रहे हो, सालाना ले रहे हो, क्या उसमें भी बदलाव हो जाएंगे? तो उसी का आंसर आप लोगों को इस वीडियो में डिटेल तरीके से मिलेगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, यहाँ मैं काफ़ी कुछ बातें करने वाला हूँ। तो Pradhanmantri Vay Vandana yojana क्या है, ये गवर्नमेंट की तरफ से scheme चलाई जा रही है जो कि एलआईसी में आप लोग केवल खोल सकते हैं। इसको ऑनलाइन भी ले सकते हैं, ऑफलाइन भी ले सकते हैं। इसमें दोस्तों अभी फिलहाल 7.4% का ब्याज मिल रहा है और अगर आप लोग इसमें अभी इन्वेस्ट करते हैं 15 लाख रुपए तो लगभग आप लोगों को 9,250 रुपए की मंथली पेंशन मिलकर के जनरेट होगी। वहीं पे इसमें डबल अकाउंट भी खोल सकते हैं, यानी कि ज्वाइंट अकाउंट खोल सकते हैं आप लोग, जो कि एक साथ 15 लाख और 15 लाख का यानी कि 30 लाख का डिपॉजिट एक साथ कर सकता है एक बंदा। अपने स्पाउस के साथ ही केवल इसे खोला जा सकता है और कुल मिलाकर के जो आप लोगों के घर में पेंशन आएगी वो 18,500 रुपए तक की होगी। तो ये तो रही एक पेंशन की डिटेल। बाकी Pradhanmantri Vay Vandana yojana क्या है, कैसे इन्वेस्ट करें, क्या फीचर्स हैं, बेनिफिट है, कैलकुलेशन है, क्या-क्या चीजें हैं, बहुत सारी चीजें मैंने आप लोगों को डिटेल्ड वीडियो में बात कर रखी है, तो उस पर जाकर के देखिए। हम लोग मुद्दे पे आते हैं। ये क्वेश्चन क्या था आप लोगों का कि क्या जो ब्याज दरें हैं वो चेंज होती हैं फ्यूचर में चल करके, तो आपके जो पेंशन आ रही है उसमें भी बदलाव होगा। तो उससे पहले आप लोग जान लीजिए कि ये ब्याज दरें जो है वो पोस्ट ऑफिस की तरह चेंज नहीं होती हैं कि आप लोगों को हर 3 महीने पे, हर क्वार्टर पे आकर के गवर्नमेंट ब्याज दरें नई आप लोगों के सामने अनाउंस कर रही है। ये एक साल पे होता है, यानी कि हर फाइनेंशियल ईयर पे होता है। जैसे कि अभी का जो फाइनेंशियल ईयर है आप लोगों के सामने, उसमें ब्याज दरें आपको 7.4 रखी गई हैं और ये पूरे फाइनेंशियल ईयर तक मिलता रहेगा। और इस बीच में जो लोग भी इन्वेस्ट करेंगे उनको आने वाले 10 साल तक, क्योंकि इसकी मैच्योरिटी जो होती है, मैच्योरिटी क्या है, इसमें जो आपका अमाउंट होता है, इसमें केवल और केवल आपको इंटरेस्ट अर्निंग मिलती है। जो भी कैलकुलेशन आपका बनता है आपके मैच्योरिटी पे, जो आप लोग ब्याज कमाते हो वही आपको महीने का या फिर 3 महीने का, 6 महीने का, साल भर का वो आपको पैसा दिया जाता है। ठीक है, तो आपको ध्यान ये रखना है कि आप अगर आप इन्वेस्ट करते हैं अभी तो 7.4% पे आने वाले 10 साल तक ही ब्याज दरें वो कैलकुलेट होकर के मिलती रहेंगी, क्योंकि ये एक फिक्स्ड और guaranteed होता है। तो पूरा कैलकुलेशन इन्वेस्ट करते समय ही हो जाता है और जो भी ब्याज आप लोगों का कैलकुलेट होता है वो आप लोगों को महीने महीने के रूप में दे दिया जाता है और इसी तरह से आप लोगों को रेगुलर मिलता रहेगा। आपके स्पाउस भी अगर वो 60 के हैं तो आप उनके भी पे खोल सकती हैं। जैसे कि कई बार क्या है ना कि पत्नी जो होती हैं आ, वो खोलना चाहती हैं तो वो भी अपने पति को इसके साथ इंक्लूड करके इस अकाउंट को खोल सकती है। बाकी डिटेल वीडियो जाकर के देखिए Pradhanmantri vay vandana yojana में आप लोगों को काफ़ी कुछ समझ में आएगा। और इस समय देखा जाए तो Pradhanmantri vay vandana yojana आप लोगों के लिए एक best scheme हो सकती है। अगर आप अपने पेरेंट्स को एक पेंशन अमाउंट गिफ्ट करना चाहते हैं कि उनको एक रेगुलर पेंशन जनरेट होकर के मिलती रहे, तो ये एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है उनके लिए। अगर आप लोग किसी और एल की scheme में जाना चाहते हैं, इवन अगर आप लोग senior citizen की सेविंग scheme को भी कंपेयर करते हैं तो उसमें भी अभी सेवन पॉइंट वन परसेंट का ब्याज मिल रहा है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को कुछ हेल्पफुल लगी, हेल्पफुल लगी तो लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो इस तरह की वीडियोस आप लोगों तक हमेशा आती रहेंगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, आप लोगों का दिन शुभ हो, जय हिंद।